Hello guys, welcome to in this channel. इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ के सामान्य ज्ञान से संबंधित 20 महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकती है। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और मैं आपको एक बहुत ही अच्छे ऐप से इंट्रोड्यूस कराना चाहता हूं। इस ऐप का नाम है एनालाइजर ऐप। इस ऐप में विभिन्न से एग्जाम के लिए बेस्ट टेस्ट सीरीज उपलब्ध है, जैसे कि आपके ACF ranger, ADA, CGPSC 2021, assistant professor और स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस, इन सभी एग्जाम के लिए बेस्ट टेस्ट सीरीज उपलब्ध कराती है। इस ऐप की खास बात यह है कि इसके टेस्ट सीरीज के सभी प्रश्नों के उत्तर डिस्क्रिप्शन के साथ दिए हुए हैं। Cgpsc 2018 में इससे 32 प्लस प्रश्न और Cgpsc 2019 में इससे 46 प्लस प्रश्न पूछे गए थे। सो गाइस, एग्जाम के कट आपको देखते हुए यह ऐप आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित हो सकती है। तो जाइए इस ऐप को अभी डाउनलोड कीजिए। ऐप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगी और इस ऐप में फ्री टेस्ट सीरीज भी उपलब्ध है। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न देखते हैं। देखिए, महारानी विक्टोरिया द्वारा केसरे हिंद उपाधि लेने की स्मृति में रायपुर में जय स्तंभ चौक के पास केसरे हिंद दरवाजा किस सन में बनाया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या बोला गया है? महारानी विक्टोरिया द्वारा केसरे हिंद उपाधि लेने की स्मृति में रायपुर में जय स्तंभ चौक के पास केसरे हिंद दरवाजा किस सन में बनवाया गया था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ब, सन 1877 में। ओके गाइस, इसके बारे में देख लेते हैं। 1877 में जब इंग्लैंड की रानी विक्टोरिया को ब्रिटिश गवर्नमेंट ने केसरे हिंद की उपाधि प्रदान की गई तो रायपुर के जमींदार, राजा और नगरवासियों ने उनकी स्मृति में उनकी स्मृति में इस दरवाजे की कल्पना की। इसके लिए सभी ने चंदा इकट्ठा किए और 1877 में ही शहर के मध्य केसरे हिंद दरवाजा क्या क्या केसरे हिंद दरवाजा बनवाया गया था। अब यह रवि भवन का मुख्य प्रवेश द्वार है, यह भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। कलचुरी शैली का ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी में बना भांड देवल मंदिर अपनी शैली का एकमात्र मंदिर छत्तीसगढ़ में कहाँ स्थित है? क्या बोला गया है? कलचुरी शैली की ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी में बना भांड देव मंदिर अपनी शैली का एकमात्र मंदिर छत्तीसगढ़ में कहाँ स्थित है? कहाँ स्थित है भांड देवल मंदिर? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ब, आरंग में। कहाँ स्थित है? आरंग में। यह मंदिर जैन धर्म को समर्पित है। यह नागर शैली में निर्मित है, यह भी याद रखेंगे, नागर शैली मंदिर में निर्मित है। कई बुक्स में इसे हैहयवंशी द्वारा निर्माण किया गया है, यह बताया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अविभाजित मध्य प्रदेश के कौन से प्रसिद्ध नेता खैरागढ़ के विक्टोरिया हाई स्कूल के हेड मास्टर रहे थे? कौन से हाई स्कूल के? विक्टोरिया हाई स्कूल के हेड मास्टर रहे। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सर पंडित रविशंकर शुक्ल। ओके, यह अविभाजित मध्य प्रदेश के खैरागढ़ के विक्टोरिया हाई स्कूल के हेडमास्टर रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं।
माँ बमलेश्वरी देवी मंदिर का निर्माण डोंगरगढ़ के किस नरेश ने करवाया था? क्या बोला गया है? डोंगरगढ़ के माँ बमलेश्वरी देवी मंदिर का निर्माण किस नरेश ने करवाया था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ब, राजा वीरसेन ने करवाया था। किसने करवाया था? राजा वीरसेन। लोकमत अनुसार 2200 वर्ष पूर्व डोंगरगढ़ का प्राचीन नाम कामाख्या नगरी में राजा वीरसेन का शासन था। पुत्र रत्न की प्राप्ति में इन्होंने माँ बमलेश्वरी देवी का मंदिर का निर्माण करवाया था, राजा वीरसेन। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, गुरु घासीदास, पंडित सुंदरलाल शर्मा व ठाकुर प्यारेलाल को कौन सत्यम शिवम सुंदरम की त्रिमूर्ति मानते थे? किन्हें किन्हें? गुरु घासीदास, पंडित सुंदरलाल शर्मा और ठाकुर प्यारेलाल को कौन सत्यम शिवम और सुंदरम की त्रिमूर्ति मानते थे? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ब, doctor Khubchand Baghel. Okay, doctor Khubchand Baghel इन्हें सत्यम शिवम और सुंदरम की त्रिमूर्ति माना करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, प्रथम तीर्थकार की प्रतिमाएं छत्तीसगढ़ के किस स्थान में मिली थी? क्या बोला गया है? जैन धर्म के प्रथम तीर्थकार की प्रतिमाएं छत्तीसगढ़ के किस स्थान में मिली थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सा, मल्हार का परगनिहा मंदिर में। ओके, मल्हार के परगनिहा मंदिर में प्रथम तीर्थकार की मूर्तियां मिली है। मल्हार में अनेक मंदिर के अवशेष मिले हैं। जैन धर्म के प्रथम तीर्थकार की प्रतिमा यहीं से प्राप्त हुई थी, मल्हार के परगनिहा मंदिर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, स्वाधीनता सेनानी ठाकुर प्यारेलाल का जन्म किस सन में हुआ था? किस सन में हुआ था? जितने भी स्वतंत्रता स्वतंत्रता सेनानी हैं उनके सभी के जन्म को याद रखेंगे। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन अ, सन अठारह सौ इक्यानवे में। ओके, 1891 में इनका जन्म हुआ था राजनांदगांव जिले के दहान नामक स्थान में। बहुमुखी प्रतिभा के धनी ठाकुर प्यारेलाल क्रिकेट टीम के कप्तान भी थे, यह भी याद रखेंगे। ओके गाइस, यह क्रिकेट टीम के कप्तान हुआ करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, दूधाधारी मठ के संस्थापक संत दूधाधारी महाराज किसके शिष्य थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दूधाधारी मठ के संस्थापक कौन थे? संत दूधाधारी महाराज किसके शिष्य थे, यह बोला गया है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन अ, महात्मा गरीबदास के शिष्य थे। देखिए, दूधाधारी मठ की स्थापना बलभद्र दास ने की थी, बाद में इन्हें दूधाधारी महाराज के नाम से जानने लगे। यह महात्मा गरीबदास के शिष्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, मराठा शासनकाल में प्रत्येक गांव का दौरा कर उचित रूप से उपलब्ध सूचनाओं के अनुसार वहां के लगान संबंधी दस्तावेज निम्न में से कौन अधिकारी तैयार करता था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या बोला गया है इस प्रश्न में? क्या बोला गया है? लगान संबंधी दस्तावेज निम्न में से कौन सा अधिकारी तैयार करता था? किस समय? मराठा शासनकाल के समय। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन अ, बरार पांडे। कौन इकट्ठा करते थे? बरार पांडे। किस संबंधी? लगान संबंधी। और देख लेते हैं, परगने के मुख्य अधिकारी कमा विंसदार कहलाता था, यह भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, शिव के अवतार माने जाने वाले खंडोबा देव, जो कि मराठों के इष्ट देव हैं, उनका प्रथम मंदिर छत्तीसगढ़ में कहाँ स्थापित किया गया है? इंपॉर्टेंट है, क्या बोला गया है? शिव के अवतार माने माने जाने वाले खंडोबा देव, जो कि मराठों के इष्ट देव हैं, उनका प्रथम मंदिर छत्तीसगढ़ में कहाँ स्थापित किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन अ, रतनपुर में स्थित है खंडोबा बाबा का मंदिर। ओके गाइस, जो कि मराठों का इष्ट देव हुआ करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, चंद्रादित्य मंदिर बस्तर संभाग में कहाँ स्थित है? कौन सा मंदिर? नाम याद रखेंगे, चंद्रादित्य मंदिर बस्तर संभाग में कहाँ स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा बारसूर, ब में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, जब तक संसार में गंगा के साथ जमुना बहती है, आकाश में जब तक सूर्य चमकता है, तब तक इस देव मंदिर के बहाने देवपाल मोची की कीर्ति जीवित रहेगी। विष्णु भक्त देवपाल मोची के संदर्भ में यह किसने लिखा है? क्या बोला गया है? विष्णु भक्त देवपाल मोची के संदर्भ में यह किसने लिखा है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन स, कवि पंडित दामोदर मिश्र ने यह लिखा था। ओके गाइस, इसके बारे में देख लेंगे देवपाल मोची के बारे में। खल्लारी से प्राप्त अभिलेख जो वर्तमान में रायपुर के घासीदास संग्रहालय में संरक्षित है, उस लेख के अनुसार इस मंदिर का निर्माण 1415 ईस्वी में देवपाल मोची द्वारा अपनी जीवन भर की कमाई से इस मंदिर का निर्माण करवाया गया था। कौन सी मंदिर? विष्णु मंदिर। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। ब्रिटिश कालीन छत्तीसगढ़ में राजस्व मामलों से संबंधित समस्याओं के निदान के लिए नियमावली थी जिसका नाम क्या दिया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या बोला गया है? ब्रिटिश कालीन छत्तीसगढ़ में राजस्व मामलों से संबंधित समस्याओं के निदान के लिए एक नियमावली थी जिसका नाम दिया गया था। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन स। क्या नाम दिया गया था? दस्तूर उल अमल। ओके गाइस, दस्तूर उल अमल इस नियमावली का नाम था। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, उस प्रथम अंग्रेज यात्री का नाम बताइए जो सन सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में प्राचीन बस्तर की यात्रा की इच्छा लेकर निकला था और सत्रह दिनों तक बस्तर की सीमा पर रहा, किंतु वह बस्तर में प्रवेश नहीं कर सका। यह भी बड़ी रोचक कहानी है। इनका नाम क्या था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन द. क्या हो जाएगा? कैप्टन जे टी ब्लड। इनके बारे में देख लेते हैं। यह प्रथम अंग्रेज यात्री थे जिन्होंने सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी में प्राचीन बस्तर की यात्रा की इच्छा लेकर निकला था और सत्रह दिनों तक बस्तर की सीमा पर रहा, किंतु वह बस्तर में प्रवेश नहीं कर सका। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। पंडित लोचन प्रसाद पांडे ने सन 1921 में किस संगठन की स्थापना की थी जिसका नाम बाद में महाकौशल इतिहास परिषद हो गया? नाम देख लेंगे, पंडित लोचन प्रसाद पांडे ने सन 1921 ईस्वी में किस संगठन की स्थापना की थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन अ, छत्तीसगढ़ गौरव प्रचारक मंडली। ओके गाइस, छत्तीसगढ़ गौरव प्रचारक मंडली का स्थापना पंडित लोचन प्रसाद पांडे ने की थी, जो बाद में महाकौशल इतिहास के नाम से प्रसिद्ध हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, बाबू रेवाराम की पांडुलिपि में किस कलचुरी वंशी शासक का उल्लेख है? किसकी पांडुलिपि में? बाबू रेवाराम की पांडुलिपि में किस कलचुरी वंशी शासक का उल्लेख है? इसका आंसर हो जाएगा option the Kalyan Sai. Okay guys, Kalyan Sai का उल्लेख किया है बाबू रेवाराम ने अपनी पांडुलिपि में। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, किस राजवंश के ताम्रलेख का आरंभ हमेशा ओम नमः शिवाय से होता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ब कलचुरी वंश के ताम्रलेख। ओके गाइस, कलचुरी वंश के जितने भी ताम्रलेख मिले हैं अधिकतर सभी की शुरुआत ओम नमः शिवाय से होती है। कलचुरी शासकों का व्यक्तिगत धर्म शैव धर्म था। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, निम्न में प्रथम यूरोपीय अधिकारी जो 1856 ईस्वी में बस्तर आए थे। क्या बोला गया है? निम्न में से कौन प्रथम यूरोपीय अधिकारी थे जो 1856 में बस्तर आए थे? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ब Charles Elliot. Okay guys, Charles Elliot 1856 में प्रथम बार बस्तर आए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, निम्न में किसे चालुक्य वंश की प्राचीनतम राजधानी का गौरव प्राप्त है? निम्न में से बोला गया है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन अ बड़े डोंगर। ओके गाइस, बड़े डोंगर, इसके बारे में देख लेते हैं। काकती वंश ही चालुक्य वंश है। इनकी सर्वप्रथम राजधानी कुछ समय तक बारसूर में थी, वहां से दंतेवाड़ा, फिर मंदोता और फिर बड़े डोंगर आदि स्थानों में रही। तो निम्न में से बड़े डोंगर आएगा। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, कलचुरी वंश का कौन सा शासक मुगल शासक जहांगीर से मिलने दिल्ली गया था? क्या बोला गया है? कलचुरी वंश का कौन सा शासक मुगल शासक जहांगीर से मिलने दिल्ली गया था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन स कल्याण साय। कल्याण साय जहांगीर से मिलने दिल्ली गया था। ओके गाइस, मुगल सम्राट जहांगीर ने इन्हें 8 वर्षों के लिए नज़रबंद करवा दिया था, जिसका उल्लेख राज्य के गोपल्ला गीत में होता है। इन्हें राजस्व की जमाबंदी प्रणाली की शुरुआत की थी, यह भी याद रखेंगे। कल्याण साय ने जमाबंदी प्रणाली की शुरुआत की थी। सो गाइस, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.